हेलो एवरीवन, जैसा कि आपको पता है कि सारे राउंड्स जो हैं वो काउंसलिंग के खत्म होते जा रहे हैं, चाहे वो स्टेट के हो चाहे एमसीसी के हो। जैसा कि एमसीसी का राउंड टू अलॉटमेंट हो चुका है, रिपोर्टिंग भी हो चुकी है। अब अब जो बारी है वो है Mop-up Round की, एमसीसी के और स्टेट के सेकेंड राउंड की। और कई सारे स्टेट ऐसे हैं जिनके अभी राउंड वन के जो अलॉटमेंट है वो भी बाकी हैं। तो बात यह है कि जो गवर्नमेंट एमबीबीएस सीट्स के बारे में जानकारियां जितनी भी देनी थी वो मैं आपको दे चुका। इस वीडियो में मैं आपको प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस के बारे में कुछ बातें बोलूंगा। प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस में जाने के रास्ते आपके पास, आपको जैसे कि पता है कि दो रास्ते हैं आपके पास। एक तो एक तो सबसे बड़ा रास्ता क्या है, एमसीसी का, यानी कि मैं उनके लिए बात कर रहा हूं जो आप अपने स्टेट से बाहर जा सकते हैं। देखो, स्टेट के अंदर प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में जाने का रास्ता तो सभी डोमिसाइल कैंडिडेट जो है अपने अपने स्टेट में तो होता ही है, लेकिन अगर अपने स्टेट से अगर बाहर जाना चाहते हैं, क्योंकि अपने स्टेट्स की प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस की फीस बहुत ज़्यादा है, और अगर कम फीस की बात करूं जैसे कर्नाटका, केरला, यहाँ अगर जाना चाहते हैं तो फिर आपके पास में रास्ता कौन सा बचता है कि उनके स्टेट की काउंसलिंग जो है वहां पर रजिस्ट्रेशन करवा के। क्यों? क्योंकि वहां की फीस बहुत कम है। अब दूसरा एक और है कि सर ये स्टेट्स के अलावा और भी स्टेट्स हैं क्या जहां की फीस थोड़ी ज्यादा हो और हम वहां पहुंच जाएं और वहां का रजिस्ट्रेशन जो है वहां करवा लें, तो वहां का जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेज है वो जो सीट हमें बाहर वालों को आने देते हैं क्या? तो ऐसे स्टेट जो होते हैं उनको बोलते हैं ओपन स्टेट्स। तो ऐसे कितने स्टेट्स हैं? तो आप देखिए यहाँ पे टोटल 15 स्टेट्स हैं जो कि नॉन डोमिसाइल कैंडिडेट को वहां की प्राइवेट मेडिकल कॉलेज की सीट पर एडमिशन लेने के लिए अलाउ करते हैं। लेकिन आप ये मत मानिएगा कि ये पंद्रह के पंद्रह जो स्टेट्स आपके सामने हैं इनकी फीस कम होती होगी, नहीं। इनमें कर्नाटका और केरला को छोड़ दीजिए, वो फीस आपको 10 लाख के अंदर मिलेगी। और 10 लाख और 15 लाख के बीच में देखेंगे तो आपको कुछ ही इन 15 में से 4-5 स्टेट आपको ऐसे मिलेंगे, जैसे आपको कह देते हैं कि तेलंगाना हो गया, ओके, और आपका पौंडीचेरी हो गया। हम बात करें कि उत्तर प्रदेश में तो बहुत हाई है, वेस्ट बंगाल में भी बहुत हाई है, छत्तीसगढ़ के अंदर जो है वो आप 10 से 15 लाख के आसपास देख सकते हैं, क्योंकि आप लोगों को पता है गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस की फीस इतनी बढ़ रही है तो प्राइवेट की तो बढ़ेगी ही बढ़ेगी। लास्ट ईयर से इस साल में कर्नाटका और केरला की सीट्स की जो फीस है, जो ओपन सीट्स जो हैं, उनकी फीस भी 2-2 लाख रुपए बढ़ी है, कहीं तो दुगनी से तिगनी भी बढ़ी है। कहां पर? केरला के अंदर। तो कुल मिलाकर के बात यह है कि फिर भी केरला और कर्नाटका ऐसे स्टेट हैं जहां पर कम फीस में आप एडमिशन ले सकते हैं। ओके, ये तो हुई आपकी जो अदर स्टेट्स हैं और नॉन डोमिसाइल कैंडिडेट आप हो और वहां उस पर जा सकते हो। और एक आपको पता ही है एमसीसी से आप Deemed Universities में जा सकते हैं और Deemed Universities के लिए आपका राउंड वन और राउंड टू खत्म हो चुका है। तो मैं आपको इस वीडियो के अंदर कर्नाटका स्टेट का राउंड वन अलॉटमेंट का कट ऑफ जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस हैं जिनकी कम फीस है विथ फीस, और उन कॉलेजेस के नाम की लिस्ट आपके सामने दूंगा। और Deemed Universities जो है वो राउंड टू कट ऑफ उन Deemed Universities का क्या रहा हुआ है, क्योंकि अभी भी उनका मॉपअप बाकी है। ओके, तो चलिए जी, आपके पास में जो स्लाइड्स है उनको देख लीजिए और उनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट आप लोग, ठीक है। तो देखो ये round two cut off deemed universities के लिए बता रहा हूं मैं, जो एमसीसी का है, और ये लिस्ट जो है वो कंप्लीट पूरी की पूरी जो है ये स्लाइड जो है वो उन्हीं कॉलेजेस की है जो Deemed Universities की है। और मैं आपको बता देता हूं ओनली एमबीबीएस सीट के लिए लिखा गया है, बीडीएस यहां पर मेंशन्ड नहीं है। ओके, तो आपकी इनकी ईयरली फी भी मैंने मेंशन कर दी है। तो आप देखिए ये कॉलेजेस हैं और ये इनका स्कोर है, कट ऑफ स्कोर हो गया है, और यहाँ पर उनकी ऑल इंडिया रैंकिंग दे दी गई है और यहाँ ईयरली फीस आपको मेंशन कर दी गई है Deemed Universities की, जो एमसीसी का राउंड कराता है। ओके, अब ये कॉलेजेस अभी भी मॉपअप के अंदर अवेलेबल हो जाएंगे आपको, तो इनके अकॉर्डिंग आप अपना डिसीजन ले सकते हैं। इन्हीं स्कोर के ऊपर 436 स्कोर के ऊपर भी आपको इजीली देखा जाए तो 17 लाख, देखो हालांकि 17 लाख बहुत बड़ा अमाउंट है, लेकिन जो प्राइवेट में ही इच्छुक है उनके लिए ये वीडियो है, इसीलिए आप हाँ रिकमेंड कर सकते हैं। अगर आपके कोई फ्रेंड जो प्राइवेट में जाना चाहते हैं उनके लिए ये स्लाइड बहुत इंपॉर्टेंट होगी। ओके, सेकेंडली हम बात करें कि सर कर्नाटका स्टेट के लिए बात करें तो आप इतनी खुशी होगी ये जान करके कि राउंड टू के लिए सीट मैट्रिक्स उन्होंने दे दिया है, और सीट मैट्रिक्स के बाद में सात तारीख से लेकर के दस तारीख तक दिसंबर की वहां पर आपको चॉइस फिलिंग का टाइम दिया गया है, और इलेवेंथ ऑफ दिसंबर को वहां पर राउंड टू का अलॉटमेंट लेटर या अलॉटमेंट सीट अलॉटमेंट का रिजल्ट जो है वो जारी कर दिया जाएगा। ओके, तो राउंड टू के लिए अवेलेबल सीट्स जो देखी गई हैं वो देखो कि राउंड वन में सिक्स फोर थ्री ओपन सीट्स थी, मतलब आउटसाइड कैंडिडेट्स यहां जा सकते हैं इतने सीट्स के ऊपर, और राउंड टू के लिए अभी भी पांच सौ नौ सीट्स अवेलेबल हैं, यानी कि टोटल जितने भी प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस हैं कर्नाटका में उनमें ओपन सीट्स अभी भी कितनी बाकी हैं, पांच सौ नौ सीट्स अभी भी बाकी हैं। और यहाँ पर आप इजीली एडमिशन ले सकते हैं क्योंकि इनकी फीस दस लाख के अंदर ही है। वो कौन से कॉलेजेस हैं, कुछ कॉलेजेस की लिस्ट मैंने जो टॉप अच्छे हैं और उनकी कट ऑफ जो गई है, last round one cut off score क्या है और उनका फी क्या है जो बढ़ा हुआ है दो लाख रुपए इस साल बढ़ा है। ओके, उनका देख लेते हैं क्या है। ये देखिए स्क्रीनशॉट ले लो इनका। ये कर्नाटका के वो प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस हैं स्टेट के जिनके ऊपर नॉन डोमिसाइल स्टूडेंट जो है वो ये स्कोर अगर था उनका तो कट ऑफ गया। आप सोच के देखिए इनका कट ऑफ कितना है, six twenty, six two eight cut off है। गवर्नमेंट कॉलेजेस का भी नहीं जाता है क्योंकि ये कॉलेजेस बहुत अच्छे हैं, एकेडमिक्स बहुत अच्छा है। आपके स्टेट के गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जो नए बने हैं उनसे भी बहुत अच्छा एकेडमिक्स है।
और फी देखी जाए तो अगर मान लो कोई हरियाणा के अंदर है और हरियाणा के अंदर मान लो एक कॉलेज है और उसका अगर कंपटीशन आप सेंट जॉन से कराएंगे तो आप जैसे कल्पना चावला हो गया उसका इसके साथ कंपटीशन कराएंगे तो ये नो डाउट इसका एकेडमिक्स बहुत अच्छा है, सिटी भी बहुत अच्छा है, बेंगलोर के अंदर है। तो आप उसकी फी देख लीजिए कितनी है, साढ़े छः लाख के, सवा छः, साढ़े छः के आसपास की फी है। अब आप सोचिए सवा छः लाख के आसपास फी और हरियाणा में दस लाख के आसपास की फी है, तो बताइए कैंडिडेट जाएगा या नहीं जाएगा यहाँ पर। इस तरीके से इसकी कट ऑफ हाई चली गई है। तो मैंने जो लास्ट कॉलेज लिया है वो five double nine cut off वाला लिया है, आप देख लीजिए यहाँ पे, वो भी बेंगलोर में प्रेजेंट है। और इसकी फी देख लीजिए, दस लाख की फीस इसकी है। ओके, तो इस तरीके से कर्नाटका के जितने भी जो कट ऑफ है वो आपके सामने है, इसका आप स्क्रीनशॉट लेकर के रख लीजिए। और राउंड टू का रिजल्ट अभी भी बाकी है, आज और कल आप लास्ट आप चॉइस फिलिंग को लॉक करने का डे है लास्ट, और उसके बाद ग्यारह तारीख को आपका अलॉटमेंट आ जाएगा। और अभी भी सीट 80 परसेंट कर्नाटका के अंदर सीट बाकी है। ऐसे ही केरला का सीन है, केरला भी बहुत सस्ता है, कर्नाटका भी बहुत सस्ता है, बहुत अच्छा एकेडमिक्स है, दोनों ही बातें बहुत अच्छी है। महाराष्ट्र इस बार एनआरआई सीट्स जो हैं उनको जब वो वहां खाली रह जाती है तो इस साल उन्होंने कहा कि यार एनआरआई के अंदर हम बाहर वाले ओपन कोटा को दे देते हैं। मतलब कि आप अगर महाराष्ट्र में जाना चाहते हैं वहां का एकेडमिक्स अच्छा है, बट एनआरआई की सीट ही आप ले पाएंगे वहां पर। एनआरआई कोटा के अंदर अगर सीट बाकी रह गई तो आप कोई भी स्टेट से हो वहां रजिस्ट्रेशन करके वो सीट ले सकते हैं, लेकिन वहां की फीस बहुत ज्यादा है। एनआरआई की फीस ज्यादा होती है वहां के नॉर्मल कैंडिडेट की जो फीस होती है, उनकी जो डोमिसाइल कैंडिडेट का जो फीस होता है उसके कंपैरिजन में। ओके, तो इस तरीके से प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस से रिलेटेड कई बातें मेरे से पूछ रहे थे कॉल के ऊपर स्टूडेंट्स की, सर हमें इसके बारे में कुछ बताइए, क्या कट ऑफ रहा है ये बताइए, तो ये वीडियो उनके लिए है। बाकी Mop-up Round कितना इंपॉर्टेंट होने वाला है, स्टेट के राउंड्स जो हैं उनके अंदर मॉपअप का क्या इफेक्ट जाएगा, ये सारी बातें मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर बताऊंगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, ये इन्फॉर्मेशन, ये डाटा आपको पसंद आए हैं तो इस वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। इसी तरीके के वीडियो अगर आपको चाहिए तो बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिए, नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत मिल जाएगा और नेक्स्ट वीडियो अगले दिन आपके पास में हाजिर हो जाएगा। Thank you so much.